नमस्कार, सत्य हिंदी पर आपका स्वागत है। मैं नीरज सिन्हा, बात झारखंड विधानसभा चुनाव पर। झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर पहले चरण में 43 सीटों के लिए 13 नवंबर को वोट डाले जाएंगे। इन 43 सीटों में कोल्हान की वह 14 सीटें भी शामिल है, जहां 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का खाता नहीं खुला था। इक्यासी सदस्य झारखंड विधानसभा में आदिवासियों के लिए रिजर्व सीटें 28 है और इन 28 सीटों पर जीत हार का फैसला सत्ता हासिल करने के लिए बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को इन 28 में से सिर्फ दो सीटों पर जीत मिली थी और इसके साथ ही पार्टी ने आदिवासी इलाकों में अपनी जमीन खोई और सत्ता भी गंवा दी। इसी साल हुए लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को राज्य में आदिवासियों के लिए सुरक्षित पांच सीटों पर चुनाव का चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है। भारतीय जनता पार्टी के लिए यह बड़ा सेटबैक था। पहले चरण में जिन 43 सीटों पर वोट डाले जाने हैं, उनमें 20 सीटें आदिवासियों के लिए रिजर्व, 6 अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व और 17 अनरिजर्व यानी सामान्य सीटें हैं। 2019 के चुनाव में इन 43 सीटों में झारखंड मुक्ति मोर्चा को 17, भारतीय जनता पार्टी को 13 और कांग्रेस को 8 सीटों पर जीत मिली थी। हम बताएंगे कि इस बार इन 43 सीटों पर जो पहले चरण में वोट डाले जा रहे हैं, वहां लड़ाई की तस्वीर कैसी है, किस इलाके में किस रीजन में कौन से दिग्गज प्रतिष्ठा की लड़ाई में फंसे हैं और भारतीय जनता पार्टी की चुनावी मुहिम किन के हाथों में है। इधर इंडिया ब्लॉक के सबसे बड़े दारोमदार झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनकी पत्नी, जो झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक होने के साथ एक स्टार कैंपेनर हैं, कल्पना सोरेन, चुनावी मोर्चा कैसे संभाल रहे हैं। हम बताएंगे 2019 के चुनावी आंकड़े और इसके साथ ही बताएंगे कि कोल्हान में चंपाई सोरेन समेत किन दिग्गजों के भाग्य का फैसला होना है। छोटा नागपुर और पलामू रीजन में क्या कुछ तस्वीर उभरी है, कहां कांटे की लड़ाई है और कहां त्रिकोणीय मुकाबले का आसार है। दरअसल पहले चरण में ही 20 सीटों पर 20 आदिवासियों के लिए रिजर्व 20 सीटों पर चुनाव है। पहले चरण में जिन 43 सीटों पर चुनाव है, उनके लिए 11 दिनों में हेमंत सोरेन और कल्पना सोरेन ने 80 चुनावी सभाएं की है। इनमें कोल्हान इलाके में 37 चुनावी सभाएं भी शामिल हैं।
उधर भारतीय जनता पार्टी की चुनावी मुहिम की कमान नरेंद्र मोदी संभाल रहे हैं और उनकी सीधी नज़र झारखंड में हेमंत सोरेन के हेमंत सोरेन से सत्ता छीनने पर है। भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेता अक्सर यह कहते रहे हैं कि नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में वो यह चुनाव लड़ा जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी सत्ता में वापसी के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। नरेंद्र मोदी की अगुवाई में भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेताओं की एक सेना चुनाव प्रचार में उतरी हुई है, जबकि हेमंत सोरेन और कल्पना सोरेन मजबूती से उनका सामना कर रहे हैं। अलबत्ता कांग्रेस की चुनावी नैया भी हेमंत सोरेन और कल्पना सोरेन खेने में जुटे हैं। हालांकि लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष और कांग्रेस के नेता राहुल गांधी तथा पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की भी कई चुनावी सभा झारखंड में हुई है। 2019 की हम चर्चा थोड़ा कर लेते हैं, थोड़ी कर लेते हैं। 2019 में भारतीय जनता पार्टी अकेले चुनाव लड़ी थी और उसे तैंतीस दशमलव तीन सात वोट प्रतिशत शेयर, वोट शेयर मिले थे, यानी तैंतीस दशमलव तीन सात प्रतिशत वोट शेयर के साथ भारतीय जनता पार्टी ने 25 सीटों पर जीत दर्ज की थी, जबकि झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस आरजेडी ने गठबंधन में चुनाव लड़ा था, लड़े थे और उन्हें छत्तीस दशमलव तीन पाँच प्रतिशत वोट शेयर मिले थे। छत्तीस दशमलव तीन पाँच प्रतिशत वोट शेयर के साथ झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस आरजेडी गठबंधन को सैंतालीस सीटों पर जीत मिली और वह सत्ता पर काबिज हुआ। भारतीय जनता पार्टी को जेएमएम गठबंधन से महज तीन परसेंट वोट कम मिले, लेकिन उसकी सीटों की संख्या 25 रही। 2019 में ही आजसू को आठ दशमलव एक जीरो प्रतिशत वोट मिले थे, यानी आजसू का वोट शेयर आठ दशमलव एक जीरो प्रतिशत था और उसे दो सीटों पर जीत मिली थी। हालांकि अब आजसू में विधायकों की संख्या तीन है और इस बार तीनों चुनाव लड़ रहे हैं। अब बात कुछ मुद्दे की कर लेते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने आदिवासियों की अस्मिता से जोड़कर चुनावी पिच पर घुसपैठिए का मुद्दा उछाल रखा है। इसके अलावा अपने संकल्प पत्र में भारतीय जनता पार्टी ने युवाओं को नौकरी और रोजगार देने की, देने का बड़ा ऐलान किया है। साथ ही पार्टी ने अपना चुनावी एजेंडा बताते हुए कहा है कि झारखंड में वह यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी यूसीसी लाएगी। हालांकि पार्टी ने इससे आदिवासियों को अलग रखने की बात कही है। इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी ने महिलाओं के खाते में हर महीने इक्कीस सौ रुपये देने का वादा किया है। दूसरी तरफ झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस गठबंधन ने एक वोट सात गारंटी के नाम से घोषणा पत्र जारी किया है।
कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की मौजूदगी में हेमंत सोरेन ने यह घोषणा पत्र जारी किया था। इसमें इंडिया ब्लॉक ने महिलाओं के खाते में सरकार के द्वारा दी जा रही एक हज़ार रुपये को बढ़ाकर ढाई हज़ार रुपये करने का वादा किया है। इंडिया ब्लॉक ने अपने घोषणा पत्र में सरना कोड 1932 के लैंड रिकॉर्ड के आधार पर, लैंड सर्वे रिकॉर्ड के आधार पर स्थानीय नीति और ओबीसी, एसटी, एससी का आरक्षण बढ़ाने का भी वादा किया है। सरना कोड झारखंड के सियासत के केंद्र में रहा है और आदिवासी संगठन लगातार इस मुद्दे पर आंदोलन करते रहे हैं। Sarna code OBC, ST, SC के आरक्षण बढ़ाने के सवाल पर, सरना कोड के सवाल पर और 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति तय करने को लेकर हेमंत सोरेन की सरकार ने पहले ही झारखंड विधानसभा से प्रस्ताव पारित कर केंद्र को भेजा है। चुनाव में इंडिया ब्लॉक के नेता इन बातों पर जोर देते रहे हैं कि जब झारखंड जब जब हेमंत सोरेन की सरकार ने इन मुद्दों पर प्रस्ताव पास कर केंद्र को भेजा है तो केंद्र सरकार कुंडली क्यों मारे बैठी है। इसके अलावा हेमंत सोरेन और कल्पना सोरेन एक और सवाल पर चुनाव प्रचार में जोर देते रहे हैं, वह है कोयला कंपनियों पर राज्य सरकार का एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपये का बकाया। हेमंत सोरेन इस दावे के साथ भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार दोनों पर लगातार निशाने साधते रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कोल्हान रीजन की, जहां की चौदह सीटों पर चुनाव होना है। कोल्हान में ही चंपाई सोरेन पर पूरे राज्य की नज़र टिकी है। सरायकेला से चुनाव लड़ रहे चंपाई सोरेन पिछले तीस अगस्त को भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे। सरायकेला से छह बार विधायक रहे चंपाई सोरेन का मुकाबला झारखंड मुक्ति मोर्चा के गणेश महाली से होना है। गणेश महाली चुनाव से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी छोड़कर झारखंड मुक्ति मोर्चा में शामिल हुए थे और इस बार सरायकेला में बिल्कुल आमने सामने की लड़ाई है। फैसला, वोटरों का फैसला तेरह नवंबर को आएगा, जबकि नतीजे तेईस नवंबर को सामने आएंगे। तब पता चलेगा सरायकेला का सिकंदर कौन। कोल्हान की ही कुछ और सीटों पर बात कर लेते हैं जहां सबकी निगाहें टिकी है। कोल्हान के आदि कोल्हान में ही आदिवासियों के लिए रिजर्व एक सीट है जगन्नाथपुर, जो प्रतिष्ठित सीटों में शुमार है और वहां से गीता कोड़ा चुनाव लड़ रही हैं। पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा की पत्नी गीता कोड़ा का मुकाबला कांग्रेस के विधायक और उम्मीदवार सोनाराम सिंकू से होना है, लेकिन चुनाव के आखिरी वक्त तक वहां एक नई तस्वीर भी उभरी है। पूर्व विधायक और निर्दलीय उम्मीदवार मंगल सिंह बोबोंगा तीसरा कोण बनाने में जुटे हैं और गीता कोड़ा और सोनाराम सिंकू को मंगल सिंह बोबोंगा के खतरे से बचने की चुनौती है। गीता कोड़ा और मधु कोड़ा जगन्नाथपुर की सीट से दो दो बार पहले विधायक रहे हैं और सिंहभूम संसदीय सीट से भी दोनों ने एक एक बार चुनाव जीता है। लेकिन इस बार झारखंड मुक्ति मोर्चा की जोबा मांझी ने गीता कोड़ा को सिंहभूम की सीट पर हराया है और इसके साथ ही चुनावी सियासत में यह माना गया, कोल्हान की चुनावी सियासत में यह माना गया कि कोड़ा दंपति का किला झारखंड मुक्ति मोर्चा ने हिला दिया है। एक और नाम है पूर्णिमा दास साहू, जो जमशेदपुर पूर्वी से मैदान में है। रघुवर दास की बहू को भारतीय जनता पार्टी ने मैदान में फील्ड किया है फील्ड किया है। उनका मुकाबला कांग्रेस के सीनियर लीडर और पूर्व सांसद डॉक्टर अजय कुमार से होना है। पूर्णिमा दास साहू पहली बार चुनाव लड़ रही है। हालांकि पूर्वी सीट से रघुवर दास पहले पांच बार विधायक रहे हैं। 2019 के चुनाव में सरयू राय ने रघुवर दास को निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर हराया था, तब रघुवर दास राज्य के मुख्यमंत्री थे। इस बार सरयू राय जमशेदपुर पश्चिम सीट से जेडीयू के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला उनके चीर प्रतिद्वंद्वी बन्ना गुप्ता से होना है। कांग्रेस के लीडर और सरकार में मंत्री बन्ना गुप्ता और सरयू राय जमशेदपुर से दो दो बार के विधायक हैं। इस बार भी बिल्कुल आमने सामने की लड़ाई है। उधर घाटशिला सीट पर भी लड़ाई दिलचस्प है। दरअसल चंपाई सोरेन के पुत्र बाबूलाल सोरेन यहां से भाजपा के उम्मीदवार हैं और उनका मुकाबला झारखंड मुक्ति मोर्चा के कद्दावर नेता और हेमंत सरकार में मंत्री रामदास सोरेन से होना है। कोल्हान में ही आदिवासियों के लिए रिजर्व पोटका सीट से अर्जुन मुंडा की पत्नी मीरा मुंडा चुनाव लड़ रही हैं और उनका मुकाबला झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक और उम्मीदवार संजीव सरदार से है। यानी कोल्हान की चार सीटों पर अर्जुन मुंडा की पत्नी मीरा मुंडा, मधु कोड़ा की पत्नी गीता कोड़ा, रघुवर दास की बहू पूर्णिमा दास साहू और चंपाई सोरेन के पुत्र बाबूलाल सोरेन के भाग्य का फैसला तेरह नवंबर को होना है। जाहिर तौर पर इन चारों को लेकर रघुवर दास, चंपाई सोरेन, अर्जुन मुंडा और मधु कोड़ा की भी प्रतिष्ठा जुटी है, जुड़ी हुई है। कोल्हान में ही भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सहयोगी आजसू पार्टी के लिए इस बार तीन सीटें छोड़ी है। आजसू पार्टी जुगसलाई, ईचागढ़ और मनोहरपुर की सीट पर चुनाव लड़ रही है। जुगसलाई अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व सीट है और आजसू पार्टी की इस सीट पर उम्मीदें लगी है, जहां उनके उम्मीदवार रामचंद्र सहीस का सीधा मुकाबला झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक और उम्मीदवार मंगल कालिंदी से है। सहीस जुगसलाई से दो बार पहले चुनाव जीते हैं और सरकार में मंत्री भी रहे हैं।
आजसू पार्टी के सामने यह सीट झारखंड मुक्ति मोर्चा से छीनने की आजसू पार्टी के सामने चुनौती है और झारखंड मुक्ति मोर्चा के सामने यह सीट बचाने की चुनौती है। कोल्हान से निकलकर हम चलते हैं पलामू रीजन में। पलामू रीजन की नौ सीटों पर चर्चा कर लेते हैं। 2019 के चुनाव में इन नौ में पाँच सीटों पर भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई थी, दो सीटों पर झारखंड मुक्ति मोर्चा जीता था, एक पर कांग्रेस और एक पर एनसीपी की जीत हुई थी। जिस एक सीट पर एनसीपी के टिकट से कमलेश सिंह जीते थे वह हुसैनाबाद है और हुसैनाबाद की सीट पर वह इस पर भारतीय जनता पार्टी के टिकट से मैदान में है। उनका मुकाबला आरजेडी के उम्मीदवार और पूर्व विधायक संजय सिंह यादव तथा बसपा के उम्मीदवार शिवपूजन कुशवाहा से है। शिवपूजन कुशवाहा भी हुसैनाबाद से विधायक रहे हैं। इन तीनों के अलावा विनोद सिंह जो निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं वह भी एक कोण बनाने की कोशिशों में जुटे हैं। 2019 के चुनाव में विनोद सिंह निर्दलीय लड़े थे और आखिरी वक्त भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें अपना समर्थन दिया था। पलामू में ही गढ़वा की सीट में मिथिलेश ठाकुर प्रतिष्ठा की लड़ाई में फंसे हैं। मिथिलेश ठाकुर सरकार में मंत्री हैं और 2019 में उन्होंने गढ़वा के सीट पर झारखंड मुक्ति मोर्चा का परचम परचम लहराया था। इस बार उनका मुकाबला भारतीय जनता पार्टी के सत्येंद्र तिवारी और समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार गिरिनाथ सिंह से है। गिरिनाथ सिंह इस सीट से पहले चार बार विधायक रहे हैं और सत्येंद्र नाथ तिवारी भी दो बार चुनाव जीते हैं। पलामू में ही लातेहार की एक सीट है जो अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व है। यहाँ झारखंड मुक्ति मोर्चा के उम्मीदवार और सरकार में मंत्री बैजनाथ राम का सीधा मुकाबला भारतीय जनता पार्टी के प्रकाश राम से होता हुआ दिख रहा है। यानी पलामू में भारतीय जनता पार्टी और झारखंड मुक्ति मोर्चा दोनों को अपनी सीटें बचाने की चुनौती है और इसके साथ ही आगे बढ़ने की भी। पलामू से निकलकर हम आते हैं छोटा नागपुर। छोटा नागपुर में पहले बात कर लेते हैं साउथ छोटा नागपुर की। साउथ छोटा नागपुर की एक प्रतिष्ठित सीटों में शामिल है लोहरदगा, जो आदिवासियों के लिए रिजर्व है और यहाँ से कांग्रेस के उम्मीदवार, सीनियर लीडर, पार्टी में विधायक दल के नेता और सरकार में मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव का मुकाबला आजसू पार्टी के उम्मीदवार नीरू शांति भगत से है। नीरू शांति भगत झारखंड आंदोलनकारी और आजसू पार्टी के कद्दावर नेता रहे दिवंगत कमल किशोर भगत की पत्नी है। कमल किशोर भगत लोहरदगा से पहले दो बार चुनाव जीते थे। आजसू पार्टी हर हाल में यह सीट जीतना चाहती है, जबकि कांग्रेस के लिए यह सीट बचाने की चुनौती है। लोहरदगा से निकलकर आते हैं रांची सीट पर। रांची जो झारखंड की राजधानी है, यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के छह बार के विधायक रहे सीपी सिंह का मुकाबला झारखंड मुक्ति मोर्चा के उम्मीदवार और राज्यसभा की सांसद महुआ मांझी से है। 2019 में महुआ मांझी महज उनसठ सौ वोटों से चुनाव हारी थी। इधर 10 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का रांची में एक रोड शो हुआ। इस रोड शो के बाद सीपी सिंह और भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदें बढ़ी है।
जबकि झारखंड मुक्ति मोर्चा के सामने भारतीय जनता पार्टी का घड़ गढ़ हिलाने की चुनौती है। रांची से निकलकर चलते हैं हम नॉर्थ छोटा नागपुर, उत्तरी छोटा नागपुर की कुछ सीटों की चर्चा कर लेते हैं। इन सीटों में एक है कोडरमा की सीट, जहां से भारतीय जनता पार्टी की डॉक्टर नीरा यादव मैदान में है। वह त्रिकोणीय मुकाबले में फंसी हुई दिखती हैं। उनका मुकाबला निर्दलीय उम्मीदवार शालिनी गुप्ता और आरजेडी के सुभाष यादव से है। 10 नवंबर को आरजेडी के प्रमुख यानी सुप्रीमो लालू प्रसाद की कोडरमा में एक चुनावी सभा हुई। झारखंड के चुनाव में यह लालू प्रसाद की पहली चुनावी सभा थी। 2019 के चुनाव में डॉक्टर नीरा यादव महज 1700 वोटों से जीती थी। रघुवर दास की सरकार में मंत्री रही नीरा यादव का नीरा यादव इस बार नीरा यादव इस बार त्रिकोणीय मुकाबले में है और उनके भाग्य का फैसला भी 13 नवंबर को होना है। कोडरमा की सीट से ही केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी की भी प्रतिष्ठा जुड़ी है। दरअसल यहां से वह चार बार विधायक रही हैं और 2019-2024 में उन्होंने कोडरमा संसदीय सीट से चुनाव जीता है।